हमारा आंदोलन लगातार बढ़ रहा है और पहली बार है कि पार्लियामेंट पर देश के किसान प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी को ये बोलना पड़ा कि इतनी जगहों पर टोल प्लाजा बंद है, इतनी जगह पर जो मोबाइल के टावर के कनेक्शन काटे जा रहे हैं, तो आंदोलन का जो है वो गूंज तो सड़क से लेकर संसद तक फैली हुई है।
नमस्कार साथियों, मैं हूं मुकुंद और अभी हम मौजूद हैं bahadurgarh किसान मजदूर mahapanchayat में। इस ये पंचायत कोई पहली पंचायत नहीं, इससे पहले कई तरह की पंचायत, इसी तरह की पंचायतें वेस्ट uttar pradesh, haryana और पंजाब, राजस्थान और इस तरह की एक पंचायत कल बिहार में भी हुई है। इन पंचायतों के माध्यम से किसान आंदोलन अपने आंदोलन को और मजबूत करने की कोशिश कर रहे हैं। इसमें लगातार हजारों की संख्या में भीड़ आ रही है और इस इस आंदोलन पंचायत में शामिल लोगों और संयुक्त मोर्चा किसान नेताओं से समझने की कोशिश करेंगे उसके आगे के आंदोलन की रणनीति क्या है और इन पंचायतों का किसान आंदोलन में क्या प्रभाव पड़ रहा है और कितनी मजबूती को प्रदान करने में कर पा रहा है, उसकी क्या भूमिका है।
मेरा नाम सुमन।
क्या नाम?
सुमन।
सुमन, आप यहाँ आज क्यों आई हैं?
हम अपना हक लेने के लिए आए हैं।
सरकार को क्या कहना चाहती हैं?
तीनों कानून वापिस करो।
वापस लो, सरकार तो ले नहीं रही वापस।
हाँ, वापिस करो, जब तक हम यहाँ से उठेंगे नहीं। हमारे तीनों कानून पूरे करो और हम यहाँ से उठेंगे।
जवान जो बालाकोट में शहीद हुए थे, साथ उनको श्रद्धांजलि देने के लिए पूरे देश में मशाल जुलूस, मोमबत्ती मार्च करने हैं। करोगे सभी श्रद्धांजलि देने के लिए। और सोलह तारीख को फिर सर छोटू राम का बसंत वाले दिन दिन मनाना है पूरे देश में, पूरे देश में सर छोटू राम की जीवनी।
पंचायतें हो रही है, ये एक सरकार को एक दिखाने के लिए है कि लोगों के अंदर कितना रोष है। वो कहते हैं haryana के लोग जो है वो इस आंदोलन का समर्थन नहीं कर रहे, वो कह रहे हैं ये बहकाए हुए लोग हैं विपक्ष के। हम उनको दिखाना चाहते हैं पंचायतें करके कि देखिए ये लोग जो है बहकाए हुए नहीं है, ये अपने आप मर्जी से आए हुए हैं, सारे वॉलंटियर हैं, हमारी माताएं बहनें भी पंचायतों में आ रही हैं, रैलियों में आ रही हैं। तो ये लोकतंत्र का यही तरीका होता है अपनी बात को प्रदर्शन करने का।
ये चलता रहेगा, इकट्ठ बढ़ते जाएंगे, महिलाएं आ रही हैं, नौजवान आ रहे हैं, सारे लोग, छोटे छोटे दुकानदार जो कानूनों से प्रभावित हैं वो सारे लोग इस इकट्ठों में आएंगे, क्योंकि सारे ये आंदोलन कौम का नहीं कौमांतरी बन गया है। सारे देश के लोग उठ गए, सारे किरती लोग मैदान में आ गए, क्योंकि इस कानून से पी डी एस का भी खत्म होगा, सरकारी खरीद भी खत्म होगी, सरकारी मार्केट भी खत्म होगी, एम एस पी का भी कोई अर्थ नहीं रहेगा। ये लोगों के समझ में आ गई बात, ये रोटी का सवाल है, इसलिए ये कानून रद्द करने के बगैर ये आंदोलन खत्म नहीं होगा।
देखिए, पार्लियामेंट के अंदर तो उन्होंने बयान दिया कि एम एस पी है, था, एम एस पी है, एम एस पी रहेगा, लेकिन हम कहते हैं कि मोदी झूठा था, झूठा है, झूठा रहेगा। वो हर बात फरेब से करते हैं, जनता को गुमराह करते हैं।
पहले नाम बता दीजिए।
अंजिता। और जो ये पंचायत हो रही है ये किसान के एकता के बारे में हो रही है, किसान आंदोलन के लिए हो रही है, जो बहुत ही अच्छी है और बहुत ही उसमें है, किसानों के फायदे के लिए है। और हम ये चाहते हैं कि जो नारी जाति है वो किसानों के साथ, आदमियों के साथ एक साथ खड़ी है और हमेशा उनके साथ एकता बन के खड़ी रहेगी।
सरकार ने ये भी कहा है जो आंदोलन अगर किसानों को तो संभल जाता, लेकिन इसमें कुछ आंदोलनजीवी घुस गए हैं जो इस आंदोलन को चलाने की कोशिश कर रहे हैं।
हमें गर्व है उन आंदोलन जीवियों पर जिन्होंने देश को आज़ाद कराया, जिन्होंने हर जुल्म के विरुद्ध लड़ाई लड़ी, जो आज भी आर्थिक आज़ादी की लड़ाई लड़ रहे हैं, देश को बचाने की लड़ाई लड़ रहे हैं। हमें गर्व है ऐसे आंदोलनजीवी होने पर।